स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। तो इस वीडियो में आज हम 2nd year का 3rd semester का जो Subject है एडवांस्ड Surveying, उसका आज हम मार्क डिस्ट्रीब्यूशन एंड सिलेबस हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ब्रांच है सिविल 2nd year और 3rd semester का एडवांस सर्वे ये Subject है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लो मार्क डिस्ट्रीब्यूशन एडवांस सर्वे का सबसे ज़्यादा वेटेज इसी Subject को है। देखो थ्योरी में भी इसको 100 मार्क है और प्रैक्टिकल में भी 100 मार्क है, ठीक है, एडवांस सर्वे के लिए। तो देखो थ्योरी में आपको 70 मार्क का पेपर रहेगा, जिसके लिए आपको टाइम रहेगा 3 घंटे का, और 70 में से आपको 28 मिनिमम मार्क अचीव करने पड़ेंगे, ठीक है, तभी आप इस Subject में पास हो जाओगे। उसी के साथ साथ इसको प्रोग्रेसिव असेसमेंट भी है 30 मार्क्स की, जिसमें 10 मार्क होंगे आपके माइक्रो प्रोजेक्ट के लिए और 20 मार्क होंगे आपके यूनिट टेस्ट के लिए, ठीक है। तो इस तरह से ये 30 मार्क का हो जाता है, ठीक है, प्रैक्टिकल प्रोग्रेसिव असेसमेंट थ्योरी के अंदर। और इस तरह से ये टोटल 100 में से आपको 40 मार्क यहाँ पे लाने पड़ेंगे। उसी के साथ साथ देखो प्रैक्टिकल भी है सर्वे के लिए, और प्रैक्टिकल के ऊपर एंड सेमेस्टर एग्जाम रहेगी 50 मार्क्स की, जिसमें आपको 20 मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे। उसी के साथ साथ इसको प्रोग्रेसिव असेसमेंट भी है 50 मार्क्स की, और उसमें भी आपको 20 मार्क्स लाने पड़ेंगे। तो इस तरह से प्रैक्टिकल भी हो जाता है टोटल 100 मार्क्स का, और उसमें आपको 40 मार्क्स मिनिमम लाने पड़ेंगे। तो ये है पूरा मार्क डिस्ट्रीब्यूशन एडवांस्ड सर्वे का, ठीक है, second semester third year, second year, यहाँ पे 2nd year 3rd semester, ठीक है। तो यहाँ पे मार्क डिस्ट्रीब्यूशन पूरा हो चुका है। अब हम देखते हैं सिलेबस। तो देखो सिलेबस में यहाँ पे जो 70 मार्क का आपका जो थ्योरी एग्जाम होने वाला है वो इसी सिलेबस के ऊपर होने वाला है, ठीक है। तो टोटल आपको यहाँ पे 6 चैप्टर है और चैप्टर का मार्क डिस्ट्रीब्यूशन भी यहाँ पे मैंने दिया है, ठीक है। आप अपने नोटबुक में नोट डाउन करके रख लो यहाँ पे। और देखो हर एक टॉपिक के ऊपर डिटेल्स में वीडियो बना के आपको इसी चैनल के ऊपर प्रोवाइड किया जाएगा। तो चलो देखते हैं unit number first plane table survey, जो कि 8 मार्क के लिए चैप्टर में एग्जाम में आएगा। उसके बाद है चैप्टर नंबर 2, देखो थियोडोलाइट सर्वे 24 मार्क्स के लिए है थियोडोलाइट सर्वे, ठीक है। उसके बाद थर्ड चैप्टर देखो टेकोमेट्रिक सर्वे, जो कि 8 मार्क के लिए है। कर्व सेटिंग है 8 मार्क के लिए, ठीक है, 8 मार्क के लिए। और उसके बाद देखो एडवांस सर्वेइंग इक्विपमेंट, जिसमें हम पूरे सर्वे के रिलेटेड इक्विपमेंट देखेंगे, जो कि एग्जाम में आएगा फिर 14 मार्क्स के लिए एग्जाम में आ जाएगा।
और लास्ट में चैप्टर नंबर 6 है remote sensing, GPS and GIS, वो भी 8 मार्क के लिए एग्जाम में आ जाएगा। तो इस तरह से टोटल 70 मार्क्स का अपना मार्क डिस्ट्रीब्यूशन या फिर टोटल सिलेबस हो जाता है। इसी के ऊपर एग्जाम में आपको क्वेश्चंस आ जाएंगे इसी टॉपिक के ऊपर। तो ये थे टॉपिक के नेम और ये मार्क डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। अब हम इंडिविजुअल टॉपिक का हम सिलेबस देखेंगे कि हर एक टॉपिक में हम क्या क्या देखने वाले हैं। तो यहाँ पे देखो unit number first plane table survey जो कि 8 मार्क के लिए है और उसमें सिलेबस आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल 5 पॉइंट्स है, 1.1 टू 1.5। उसमें देखो फर्स्ट पॉइंट है principle of plane table survey, accessories of plane table and their uses, ये सब कुछ हम देख लेंगे। Setting of plane table, plane table set कैसे करते हैं, उसकी ओरिएंटेशन ऑफ प्लेन टेबल, ठीक है, सब कुछ हम आने वाले वीडियो में हम आपको बता देंगे। उसके बाद मेथड्स है प्लेन टेबल सर्वे के और merits and demerits of plane table survey, ये सब कुछ हम इस यूनिट नंबर फर्स्ट में हम डिस्कस करेंगे। हर एक पॉइंट के ऊपर वीडियो बना के आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो ये हो चुका unit number first. Unit number second देखते हैं थियोडोलाइट सर्वे जो कि 24 मार्क्स के लिए है और सबसे ज़्यादा वेटेज इसी चैप्टर को है। और उसमें देखो टोटल 10 पॉइंट है, 10 पॉइंट का हमें स्टडी करने का है और इसी 10 पॉइंट के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे 24 मार्क्स के लिए, ठीक है। थियोडोलाइट सर्वे बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है यह। सिलेबस में देखो 2.1 types and uses of the theodolite, सब कुछ हम देखेंगे। टेक्निकल टर्म्स देखेंगे, कुछ टर्म्स है वो भी देख लेंगे। Fundamental of transit theodolite and their relationship वो देखेंगे। उसके बाद 2.4 में temporary adjustment of transit theodolite है, थियोडोलाइट के एडजस्टमेंट देखेंगे। उसके बाद देखो 2.5 measurement of horizontal angle, 2.6 देख लो, 2.7 measurement of the vertical angle, 2.8 है, 2.9 एंड 2.10। वीडियो को पॉज करके आप सिलेबस पूरा देख लो। ये सब कुछ सिलेबस का जो भी सिलेबस है, जो भी पॉइंट है, सभी के ऊपर आपको वीडियो प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये हो चुका unit number 2 theodolite survey 24 marks के लिए। उसके बाद देखो यूनिट नंबर 3 देखो यहाँ पे 8 मार्क्स के लिए है टेकोमेट्रिक सर्वे, ठीक है। और उसमें पॉइंट देखो कितने हैं, टोटल 5 पॉइंट्स है।
टेकोमेट्रिक सर्वे के लिए। तो उसमें देखो प्रिंसिपल ऑफ टेकोमेट्री, उसके बाद टेकोमेट्रिक फॉर्मूलेज है कुछ, फील्ड मेथड है 3.3 में, 3.4 और 3.5 लिमिटेशन ऑफ टेकोमेट्री। ये पूरे के पूरे डिटेल्स सिलेबस हम डिस्कस करेंगे बाद में भी, सबके ऊपर आपको वीडियो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अभी फिलहाल के लिए ध्यान में रखो कि यूनिट नंबर 3 में ये सारा सिलेबस है और हमें इतना स्टडी करने का है, और वो उसका वेटेज ऑफ मार्क है 8 मार्क्स का। बस इतना ही ध्यान में रखो। यूनिट नंबर 3 हो चुका है। यूनिट नंबर देखो 4 कर्व सेटिंग, जो कि 8 मार्क्स के लिए है कर्व सेटिंग, और उसका सिलेबस देखो टोटल हमें 3 पॉइंट हमें स्टडी करने का है। उसमें हम टाइप्स ऑफ कर्व देखेंगे, notation of simple circular curve है, सेटिंग सिंपल सर्कुलर कर्व किस तरह से सेट करते हैं, ठीक है, उसके मेथड भी है, वो भी सब मेथड हम डिटेल में डिस्कस कर देंगे, ठीक है। अभी के लिए सिलेबस नोट डाउन करके रख लो। कर्व सेटिंग 8 मार्क्स के लिए यूनिट नंबर 4, और उसमें हमको 3 पॉइंट्स देखने के हैं। उसके बाद चैप्टर नंबर 5 देखो, एडवांस्ड सर्वेइंग इक्विपमेंट, जिसमें हम पूरा इक्विपमेंट के ऊपर हम स्टडी करेंगे और उसका वेटेज है 14 मार्क्स का, ठीक है। उसमें देखो 5.1 से लेके 5.5 तक इतना सारा हमारा सिलेबस है, ठीक है। देखो वीडियो को पॉज करके एक बार सिलेबस पढ़ के देख लो, जिसमें हम प्रिंसिपल भी देखेंगे, Principle of electronic distance meter, मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट रहता है जो ऑटोमेटिकली डिस्टेंस मेजर करता है, वो इक्विपमेंट भी मैं आपको इमेज के साथ दिखाऊंगा। It's component, parts, function, सब यूजेस ऑफ the EDM, सब कुछ हम देख लेंगे। 5.2 में देखो, 5.2 में माइक्रो ऑप्टिक थियोडोलाइट है, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल थियोडोलाइट है, उसके बारे में हम देखेंगे। 5.3 में देखो टोटल स्टेशन है, ठीक है, टेम्पररी एडजस्टमेंट कुछ उसमें तो बहुत टोटल स्टेशन एक बहुत बड़ा ही चैप्टर है, फिर भी जितना सिलेबस के अकॉर्डिंग है मैं आपको पूरा बता दूंगा। उसके बाद देखो 5.4 में यूज ऑफ फंक्शन कीज है, और 5.5 में कुछ measurement of horizontal angle, vertical angle, distance, ठीक है, वो सब कुछ हम देख लेंगे बाय यूजिंग टोटल स्टेशन है, वो सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे देखो एडवांस सर्वेइंग इक्विपमेंट में सिलेबस इतना 5 पॉइंट है टोटल और 14 मार्क्स के लिए। यूनिट नंबर 5 हो चुका है। यूनिट नंबर 6 देख लेते हैं, remote sensing GPS and GIS, वो भी 8 मार्क के लिए है और उसमें केवल हमें 3 पॉइंट का स्टडी करने का है, जिसमें 6.1 में देखो रिमोट सेंसिंग पूरा का पूरा हम देख लेंगे। उसके बाद 6.2 में देखो ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है GPS, ठीक है, उसके बारे में पूरा स्टडी करेंगे। और 6.3 में GIS है, ठीक है, जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम है, ठीक है। तो ये हर एक 6.1 रिमोट सेंसिंग के ऊपर है, 6.2 जो है GPS और GIS, ठीक है। तो ये सब कुछ हम स्टडी करेंगे। फिलहाल के लिए वीडियो को पॉज करके आप सिलेबस देख लो या फिर अपने नोटबुक में नोट डाउन करके रख लो, ठीक है, वही अच्छा रहेगा आपके लिए। एक बार आंखों से सिलेबस गया तो आपको आइडिया आ जाएगा क्लियरली कि हम Advanced Surveying जो कि 2nd year में 3rd semester को सब्जेक्ट है उसमें हम क्या क्या स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरह से यह वीडियो जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करने का। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।